नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस YouTube channel CUET PG study capital पर। CUET PG 2023 में BHU M.Com के ऑफिशियल कट ऑफ को लेकर के आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं। यानी BHU के एमकॉम का अभी तक का कट ऑफ कितना गया है, यानी अभी तक कितने मार्क्स तक एडमिशन हुआ है, चाहे वो जनरल कैटेगरी हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, एससी हो या फिर एसटी कैटेगरी हो। लेटेस्ट राउंड के लेटेस्ट कट ऑफ पर बात करेंगे, इसलिए ध्यान से इस कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी को बता दूं कि हम लगातार हर एक सब्जेक्ट के कट ऑफ को अपने सूत्रों के द्वारा और साथ ही साथ एनालिसिस के द्वारा पता करने का प्रयास कर रहे हैं। इसलिए आपको हर सब्जेक्ट का कट ऑफ जानने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं कि BHU M.Com का अभी तक का कट ऑफ क्या गया है। उससे पहले ये बताना चाहूंगा कि CUET PG 2024 की तैयारियां करनी है तो स्टडी कैपिटल के साथ जुड़ जाइए, हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करिए। क्लासेज आपकी बहुत जल्द शुरू होने वाली हैं, रजिस्ट्रेशन आपके शुरू हो चुके हैं CUET PG 2024 की तैयारियों के लिए। बात करते हैं कट ऑफ पर, BHU M.Com का कट ऑफ अभी तक कितना गया है। मैं ये जो कट ऑफ अपडेट कर रहा हूं ये फोर्थ राउंड का कट ऑफ आपको अपडेट कर रहा हूं और ये कट ऑफ मैं आपको कैटेगरी वाइज बताने जा रहा हूं कि क्या क्या हुआ है। तो जनरल कैटेगरी में जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनका कट ऑफ गया है 195, यानी एक सौ पंचानवे तक अभी तक एडमिशन हुआ है, अभी इससे नीचे भी कट ऑफ जाना है। 180 BHU जनरल का है, यानी जो स्टूडेंट BHU से बीकॉम की हैं उनका 180 है। ओबीसी में 172 है, BHU ओबीसी का 156 है, ईडब्ल्यूएस का 175 है, BHU ईडब्ल्यूएस का एक सौ अंठावन है, एससी का 141 है, BHU एससी का 130 है, एसटी का 137 है और BHU एसटी का 112 है। कुछ इस तरीके से अभी एमकॉम का कट ऑफ चल रहा है। अभी तक अगर आपके मार्क्स इतने से ऊपर थे, यानी एक सौ पंचानवे या उससे ऊपर हैं, तो आपका एडमिशन हुआ होगा। अगर BHU जनरल में है तो 180 या उससे ऊपर है। इस तरीके से अपने आपके कैटेगरी में अगर आपके मार्क्स उससे ऊपर हैं या फिर उतना है तो आपका एडमिशन हो चुका होगा। बाकी स्टूडेंट्स अभी इंतजार करें। और इस बार जो है BHU का कट ऑफ पिछली बार की तुलना में थोड़ा सा कम हुआ है, क्योंकि पेपर का लेवल भी चेंज था और साथ ही साथ आपका जो काउंसलिंग है BHU का वो सबसे लेट चल रहा है। इसकी वजह से काफी स्टूडेंट जो है अलग-अलग जगह पर एडमिशन ले चुके हैं। इसलिए अपॉर्चुनिटी है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। और CUET 2023 में कोई भी कमी रह गई है आपकी तैयारी में, CUET 2024 की तैयारियों के लिए जुड़ना चाहते हैं तो स्टडी कैपिटल के साथ जुड़िए, हम आपको एश्योर्ड सक्सेस देने का पूरा प्रयास करेंगे। इसलिए साथ में जुड़े रहिएगा। हर एक अपडेट के लिए भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा और अधिक से अधिक शेयर करिएगा अपने दोस्तों तक, ताकि सभी तक एमकॉम का कट ऑफ क्या बना है अपडेट पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।